तो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि Angel One में किस प्रकार से ऑप्शन, option trading कर सकते हैं और option trading के लिए कौन सी स्टॉक प्राइस आप अगर बाई करना चाहते हैं, कोई सी भी स्ट्राइक प्राइस अगर आप बाई करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए Carry forword में कैसे बाई कर सकते हैं, लिमिट पे कैसे बाई कर सकते हैं और मार्केट ऑर्डर पे कैसे बाई कर सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा, चार सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और साथ ही साथ आपको बता दें कि अगर आप बिगिनर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। अगर वीडियो पे पहली बार चैनल पे आए हैं तो, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो, अदरवाइज़ अगर आप सब्सक्राइब किए हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे द्वारा कोई भी वीडियोज़ की अपडेट्स अगर की जाए तो उसकी अपडेट सबसे पहले आप तक ज़रूर पहुँचे और आप उसका लाभ उठा सकें। तो चलिए हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे Angel One का एप्लीकेशन ओपन करते हैं और हम अपने यहाँ पे वॉच लिस्ट वाले सेक्शन में जाते हैं। वॉच लिस्ट वाले सेक्शन में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सर्च स्टॉक और कंपनी। तो यहाँ पे आपको कोई भी स्टॉक या फिर कंपनी सर्च करनी होती है तो यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है। अब आपको पहले तो मैं क्लियर कर देता हूँ, ये इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको कोई भी प्रीमियम बाय करना है लॉन्ग टर्म के लिए, तो आपको उस प्रीमियम को यहाँ पे ऐड कर लेना सबसे पहले। तो हम लॉन्ग टर्म के लिए यानी कोई लंबी कॉल लेते हैं तो मान के चलो हम निफ्टी फिफ्टी की अगर कॉल लेते हैं सत्रह हज़ार पाँच सौ की, तो सत्रह हज़ार पाँच सौ की स्ट्राइक प्राइस हम यहाँ पे टाइप करते हैं। और आप देख रहे हैं नीचे कुछ ये यहाँ पे हमको देखने को मिल गया है बारह मई दो हज़ार बाईस की सी ई है, बारह मई दो हज़ार बाईस की पी ई है, सत्रह पाँच सौ की स्ट्राइक प्राइस में सी ई और पी ई ये दोनों ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं। उसी नेक्स्ट वीक के लिए आपको और आगे देखने को मिल जाएगा, उन्नीस मई के लिए है, नाइनटीन्थ में, और नीचे आप अगर स्क्रॉल कर स्क्रॉल करेंगे तो आप देखेंगे छब्बीस मई के लिए है, फिर यहाँ पे दो जून के लिए है। तो आपको अगर लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो लॉन्ग टर्म मीन्स आप अगर होल्ड करना चाहते हैं Carry forword में तो आपको थोड़ा दूर की कॉल लेनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे रैंडमली एक कोई कॉल सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। मान चलो मैं सत्रह पाँच सौ की कॉल ले रहा हूँ निफ्टी दो जून की एक्सपायरी, तो मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक कर दूंगा। अब ये सिंबल हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो गया है, आप देख सकते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ पे आप देखिए कि इसका प्राइस जो है चौंतीस रुपये पचहत्तर पैसे में चल रहा है। तो इसको मुझे बाई करना है तो सिंपली हम इसी पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा। जब यहाँ पे कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा तो यहाँ पे बाई और सेल दो ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो मुझे बाई करना है, हम इस ऑप्शंस को बाई करना चाहते हैं तो हम बाई वाले ऑप्शंस पे सिंपली क्लिक करेंगे। आप देख रहे हैं सबसे ऊपर लॉट साइज़ पचास की है और मिनिमम वन लॉट आपको परचेज करना है। तो हम यहाँ पे डेमो के तौर पे आपको दिखा रहे हैं, मैं वन लॉट यहाँ पे डाल लिए, लिए ले रहा हूँ।
साथ ही साथ एक चीज़ बता दें दोस्तों कि इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य सिर्फ एजुकेशन प्रोवाइड कराना है, ना कि किसी स्टॉक या फिर शेयर्स में बाई या सेल करवाना है, क्योंकि शेयर मार्केट जोखिमों के अधीन है। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट करें। तो चलिए जानते हैं। मैं यहाँ पे वन लॉट सेलेक्ट कर लेता हूँ क्वांटिटी में। आप कितने भी लॉट्स बाई कर सकते हैं वो आपके फंड पे डिपेंड करता है, आपके रिस्क पे डिपेंड करता है। और उसी प्रकार से आप नीचे देख रहे हैं प्राइस वाले ऑप्शंस पे, तो प्राइस वाले ऑप्शंस के सामने यहाँ पे लिमिट और मार्केट दो चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। लिमिट मार्केट का क्या मतलब, सबसे पहले मैं आपको मार्केट बता दूं। मार्केट का मतलब ये है, मार्केट पे अगर आप लगा देंगे तो जिस रेट में ये चल रहा होगा ये प्राइस, उसी रेट में आपको बाई कर लेना है, यानी उसी रेट में बाई हो जाएगा। कर क्या लेना है, मार्केट पे अगर आप क्लिक करके बाई करते हैं तो उसी रेट में बाई हो जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप लिमिट लगाते हैं तो लिमिट आप यहाँ पे लिमिट पे क्लिक करने के बाद में प्राइस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको किस रेट में ख़रीदना है ये लिखना पड़ेगा। मान चलो जैसे इस समय पैंतीस रुपये या चौंतीस रुपये चल रहा है, हमको लेना है बत्तीस रुपये में, मान के चलो लेना है बत्तीस रुपये, हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। बत्तीस रुपये में ये जब स्टॉक प्राइस, ये जब प्राइस आएगा तब मुझे बाई हो जाएगा, मैं ऐसा कहना चाहता हूँ। तो बत्तीस रुपये हमने टाइप कर दिया, लिमिट में लग गया। और यहाँ पे आप देख रहे हैं प्रोडक्ट टाइप में, प्रोडक्ट टाइप में आपको इंट्राडे Carry forword दो प्रकार के ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं। इंट्राडे का मीन्स होता है कि उसी दिन खरीद के उसी दिन बेचना होता है, ये कुछ ज़्यादा रिस्की होता है, इसमें आप होल्ड नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए इंट्राडे के लिए अगर आप बाई करना चाहते हैं तो इंट्राडे पे सिलेक्ट कर देंगे। अदरवाइज़ अगर आपको होल्ड करना है लॉन्ग टर्म के लिए तो आप Carry forword पे क्लिक कर देंगे, या फिर क्लिक है ऑलरेडी तो क्लिक रहने देंगे। तो Carry forword जिस पे क्लिक करेंगे उस पे ब्लू कलर में हाईलाइट होके आ जाएगा। तो इस समय Carry forword पे क्लिक है तो मैं यहाँ पे Carry forword रहने देता हूँ। नीचे आप देख सकते हैं अप्रॉक्स रिक्वायर्ड मार्जिन, यहाँ पे सोलह सौ रुपये दिखाई दे रहा है, मतलब कि इसके लिए कम से कम आपको सोलह सौ रुपये होने चाहिए आपके फंड में, इसके कहने का मतलब ये है। तो इस प्रकार से आपके फंड में सोलह सौ रुपये है, ये आप पहले निर्धारित कर लीजिए। उसके बाद सिंपली बाई वाले ऑप्शंस पे आपको क्लिक कर देना है। बाई वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं तो एक बार कंफर्म बाई लिख के आएगा कि आपको कंफर्म कर देना है कि हाँ हमें बाई ही करना है। अगर आपको फाइनली बाई करना है तो आप कंफर्म बाई पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म बाई करने से पहले एक बार आपको और बता दें कि एक बार फिर से आप देख लीजिए कि प्राइस क्या चल रहा है। इन केस प्राइस अगर इकतीस रुपये में आ गया है या फिर साढ़े इकतीस में आ गया है, चूँकि मूवमेंट थोड़ा ज़्यादा हुआ करती है, तो आप इस जो लिमिट प्राइस है यहाँ पे बत्तीस है, इसे आप तीस भी कर सकते हैं या फिर उनतीस अट्ठाईस भी कर सकते हैं। तो आपको सौ दो सौ रुपये और सस्ती कॉल मिल जाएगी, तो इसमें आपका प्रॉफिट ही होना है।
तो मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे बत्तीस रुपये है। कंफर्म बाई करने से पहले मैं यहाँ पे तीस रुपये डाल दे रहा हूँ। तो अब यहाँ पे हमारे लिए रिक्वायर्ड मार्जिन पंद्रह सौ रुपये हो गया। फिर से हम एक बार बाई करेंगे और कंफर्म बाई करेंगे। कंफर्म बाई करने के लिए कंफर्म बाई पे क्लिक करेंगे और आपका ऑर्डर इस तरह से प्लेस हो जाएगा और ये आपके ऑर्डर्स वाले सेक्शन में पेंडिंग ऑर्डर में दिखाएगा। आप देख सकते हैं कि निफ्टी की हमने जो कॉल लगाई हुई है सत्रह हज़ार पाँच सौ की दो जून के लिए, तो चौंतीस रुपये पचहत्तर पैसे में चल रहा है। हमने ऑर्डर लगाया है तीस रुपये पे और प्रोडक्ट टाइप है Carry forword में, यानी कि होल्डिंग के लिए ये ऑर्डर लगाया गया है। अब जब जब भी तीस रुपये पे ये ऑर्डर आता है, ये स्ट्राइक प्राइस आता है, तो तीस रुपये पे हमारा बाई हो जाएगा। और उसके बाद ये इधर साइड में आप देख रहे हैं पोजीशन वाले ऑप्शंस पे, पोजीशन वाले ऑप्शंस में ये कॉल रिप्लेस हो जाएगी। पेंडिंग ऑर्डर अभी है, ये हमारा ऑर्डर पेंडिंग है, एग्जीक्यूट हो जाएगा, तो ये पोजीशन वाले सेक्शन में यही कॉल दिख जाएगी। अगर आपको मार्केट प्राइस पे लेना है तो मैंने आपको बता ही दिया है कि लिमिट ना लगा के मार्केट प्राइस पे क्लिक करके डायरेक्ट आप मार्केट प्राइस पे क्लिक ऑर्डर लगाएंगे तो एग्जीक्यूट हो जाएगा ऑर्डर और आपका पोजीशन वाले सेक्शन में ऑर्डर दिखने लगेगा। यहाँ पे ऑर्डर वाले सेक्शन में आपकी पोजीशंस दिखने लगेंगी, प्रॉफिट लॉस दिखने लगेगा, सारी चीज़ें। तो और भी अगर कुछ चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, विद इन आवर्स हम आपके कमेंट का रिप्लाई भी करते हैं। अदरवाइज़ अगर आप option trading करते हैं या फिर स्टार्टिंग है आपकी, तो मैं आपको बताऊं कि हमारा टेलीग्राम चैनल है जो कि डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, वहाँ पे मैं बैंक निफ्टी और निफ्टी के लेवल्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराता हूँ, जो कि मुझे लगता है कि आपके लिए बेहतर होगा अगर आप उसे ज्वाइन करते हैं तो, क्योंकि बहुत सारे लोग पेड मेंबरशिप में भी वो कॉल्स नहीं देते हैं जो मैं आपको फ्री में प्रोवाइड कराए दे रहा हूँ। आशा करता हूँ वीडियो आपके समझ में आ गई होगी। इस इसी प्रकार से अगर आपको सेल करना है तो सिंपली इसी पे क्लिक कर देंगे। जब आपका ऑर्डर यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं पोजीशन में रहेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो सेल वाला ऑप्शन आएगा। सिंपली आप सेल भी कर सकते हैं जिस प्रकार से बाई किए हैं। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ और बता दें, इस ऑर्डर को अगर आप मॉडिफाई करना चाहते हैं तो, या फिर कुछ और आगे बढ़ के लेना चाहते हैं या और कम पे लेना चाहते हैं, मतलब मॉडिफाई या कैंसिल करना चाहते हैं, तो सिंपली यहाँ पे इस प्रकार से क्लिक करेंगे और ऐसे आइकॉन्स आपके सामने दिख जाएंगे। तो यहाँ पे ऑर्डर ये कैंसिल भी कर सकते हैं और यहाँ मॉडिफाई वाले ऑप्शंस पे क्लिक करके मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, विद इन आवर्स हम आपके कमेंट का रिप्लाई भी करते हैं। अदरवाइज़ आप हमारे व्हाट्सअप चैट सपोर्ट के माध्यम से भी कनेक्ट हो सकते हैं, बिल्कुल फ्री व्हाट्सअप चैट सपोर्ट भी आपको मिल जाता है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, वहाँ से आपको मेरे व्हाट्सअप नंबर की लिंक मिल जाएगी। तो खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई एजुकेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.